हर रोज की तरह आज की सुबह भी सास की गाली और ताने से ही शुरू हुई। मीना रोज रोज के झगड़े से तंग आ चुकी थी, लेकिन वह और कर भी क्या सकती थी, उसे तो सुनना ही था। वह चुपचाप सास ससुर और पड़ोसियों के ताने सुनती और रोती। मीना की शादी रमेश के साथ आठ साल पहले हुई थी। इन आठ सालों में जिन लोगों की शादी हुई थी वे दो तीन बच्चे के माँ बाप बन गए थे, लेकिन मीना अभी तक माँ नहीं बन पाई थी, इसलिए उसे बांझ जैसे शब्द सुनना पड़ता था। राह चलती औरतें भी मीना को तरह तरह के ताने देती और बांझ कहकर चिढ़ाती। मीना को यह सब बहुत खराब लगता, लेकिन वह किस किस का मुंह बंद करती। आखिर वे लोग तो ठीक ही कहते हैं, मीना सोचती। मैं क्या करूं, अपना इलाज तो करा रही हूँ। डॉक्टर ने लगातार इलाज कराने को कहा है, जो मैं कर रही हूँ, लेकिन जो मेरे बस में नहीं है उसे मैं कैसे कर सकती हूँ। एक दिन पड़ोस का एक बच्चा खेलते खेलते मीना के घर आ गया। बच्चे को देख मीना ने उसे अपनी गोद में बिठा लिया और उसे प्यार से चूमने लगी। जब सास ने मीना को दूसरे के बच्चे को चूमते हुए देखा तो वह भड़क पड़ी। वह उसकी गोद से बच्चे को छीनते हुए बोली, कलमुही, बच्चा पैदा करने की तो ताकत है नहीं, दूसरे के बच्चों से अपना मन बहलाती है। अरे तू क्यों डालती है अपना मनहूस साया दूसरे के बच्चे पर। तू तो उस बंजर जमीन की तरह है जहां फसल तो दूर घास भी उगना पसंद नहीं करती। जब मीना के सास की बातें नहीं सुनी गई तो वह अपने कमरे में जाकर अंदर से दरवाजा बंद करके रोने लगी। रात को रमेश के आने पर मीना ने रोते हुए सारी बात उसे बता दी और बोली, मैं बड़ी अभागन हूँ। मैं किसी की इच्छा पूरी नहीं कर सकती, ऊपर से मुझ पर बांझ होने का धब्बा भी लग चुका है। मीना की बातें सुनकर रमेश ने कहा, तुम माँ की बातों का बुरा मत मानो, उन्हें ऐसा नहीं कहना चाहिए। हर माँ बाप की इच्छा होती है कि उनके परिवार को आगे बढ़ाने वाला उनके रहते हुए ही आ जाए। तुम तो यह इच्छा पूरी नहीं होते देखकर माँ तुमसे उल्टी सीधी बातें बोलती हैं। तुम चिंता मत करो, तुम्हारा इलाज चल रहा है, तुम जरूर माँ बनोगी। मीना बोली, मेरी एक सहेली थी, वह भी बहुत दिनों बाद माँ बनी। माँ बनने में देर होते देखकर जब उसने इलाज कराया तो जांच में उसमें कोई कमी नहीं पाई गई। कमी उसके पति में थी। जब उसके पति ने इलाज कराया तभी वह माँ बन सकी। हो सकता है उसी की तरह आप में भी कोई कमी हो, इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप भी एक बार अपना इलाज करा लेते।
मीना की बात सुनकर रमेश भड़क उठा, मुझमें भला क्या कमी हो सकती है? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मुझमें कोई कमी नहीं है। मेरी चिंता छोड़ो, तुम अपना अच्छी तरह से इलाज कराओ। मैं मानती हूँ कि आप में कोई कमी नहीं है, लेकिन तसल्ली की खातिर मीना ने सलाह देने के ख्याल से ऐसा कहा, लेकिन रमेश ने उसकी बात को बीच में ही काट दिया। नहीं मीना, तसल्ली वगैरह कुछ नहीं, मैंने कहा न कि मुझमें कोई कमी नहीं है। रमेश ने उसे डांट दिया। पति के भड़के मिजाज को देख मीना ने चुप रहना ही उचित समझा। शहर के बड़े से बड़े डॉक्टर से उसका इलाज हुआ, फिर भी उसकी कोख सूनी ही रही। डॉक्टर ने जांच के दौरान उसमें कोई कमी नहीं पाई। देखो मीना, रिपोर्ट देखने के बाद तुम में कोई कमी नजर नहीं आती। शायद तुम्हारे पति में कोई कमी होगी, तुम एक बार उसे भी इलाज कराने की सलाह दो। डॉक्टर ने उसे समझाया। अब मीना को पूरा भरोसा हो गया था कि उसमें कोई कमी नहीं है, माँ बनने के लिए कमी उसके पति में ही है। लेकिन उसे कौन समझाए। उसे रमेश के गुस्से से भी डर लगता था। एक दिन किसी ने मीना की सास को बताया कि पास ही गांव में के मंदिर में एक बाबा रहते हैं, जिसकी दुआ से हर किसी का दुख दूर हो जाता है। सास ने यह बात अपने बेटे रमेश को बता दी और मीना को बाबा के पास भेजने को कहा। रात को रमेश ने मीना से कहा, कल तुम मंदिर चली जाना। ठीक है, मैं चली जाऊंगी, लेकिन मैं डॉक्टर के पास गई थी, डॉक्टर ने मुझमें कोई कमी नहीं बताई, इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप भी एक बार अपना। डरते डरते मीना कह रही थी, लेकिन रमेश ने उसकी बात को अनसुना कर दिया। मीना, मैं नहीं जाऊंगा, तुम कल मंदिर में बाबा के पास चली जाना। ऐसा कहकर रमेश सो गया। मीना ने भी अपने माथे पर लगा बांझपन का धब्बा मिटाने के लिए बाबा के पास जाकर उनसे दुआ लेने की सोच ली। दूसरे दिन सवेरे नहा धोकर वह बाबा के पास चली गई। मंदिर में लगी भीड़ को देख उसे भरोसा हो गया कि वह भी बाबा की दुआ पाकर माँ बन सकती है। मीना बाबा के पैरों पर गिर पड़ी और कहने लगी, बाबा मेरा दुख दूर करें, मैं आठ साल से बच्चे का मुंह देखने के लिए तड़प रही हूँ। उठो बेटी, निराश मत हो, तुम्हें औलाद का सुख जरूर मिलेगा, लेकिन इसके लिए तुम्हें माहवारी होने के बाद यहाँ पाँच दिनों तक रहकर लगातार पूजा करनी होगी। ठीक है बाबा, मैं जरूर आऊँगी। मीना खुशी से घर गई। घर आकर उसने सारी बातें अपने पति को बताई। मैंने कहा था न कि जो काम दवा नहीं कर सकती, कभी कभी दुआ से हो जाती है। बाबा की दुआ पाकर अब तुम जरूर माँ बनोगी, ऐसा मुझे भरोसा है। तुम ठीक समय पर बाबा के पास चली जाना। रमेश ने खुश होते हुए कहा। मीना अब बेसब्री से माहवारी होने का इंतजार करने लगी। कुछ दिन बाद उसे माहवारी हो गई। माहवारी पूरी होने के बाद मीना फिर बाबा के पास गई।
उसे देखते ही बाबा ने कहा, बेटी, जैसा कि मैंने तुम्हें पहले ही भी कहा था कि यहीं रहकर पाँच दिनों तक लगातार पूजा करनी पड़ेगी, तभी तुम माँ बन सकोगी। जी बाबा, मैं रहने के लिए तैयार हूँ, मीना ने कहा। ठीक है, अभी तुम अंदर चली जाओ, रात में तुम्हारे लिए पूजा करनी शुरू करूँगा। अपनी चाल को कामयाब होते देख बाबा मन ही मन खुश होते हुए बोला। रात को बाबा ने मीना से कहा, बेटी, इस पूजा के दौरान कोई भी देवता खुश होकर तुम्हें औलाद दे सकता है। इसके लिए तुम्हें सब कुछ चुपचाप सहन करना पड़ेगा, नहीं तो तुम कभी माँ नहीं बन पाओगी। जी बाबा, मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ, बस मुझे औलाद होनी चाहिए। मीना के इतना कहने के बाद बाबा उसे एक कोठरी में ले गए जहाँ हवन कुंड बना हुआ था। उसमें आग जल रही थी। बाबा ने उसे वहीं पर बिठा दिया और वह भी बैठकर जाप करने लगा। कुछ देर तक जाप करने के बाद बाबा ने कहा, मीना, देवता मुझमें समा चुके हैं, वह तुम्हें औलाद का सुख देना चाहते हैं, इसलिए तुम चुपचाप अपने बदन के सारे कपड़े उतार दो और औलाद पाने के लिए मेरे पास आ जाओ, वह तुम्हें दुआ देना चाहते हैं। मीना ने यह सोचकर कि बाबा में देवता समा चुके हैं और देवता जो भी करते हैं गलत नहीं करते, इसलिए उसने अपने बदन के सारे कपड़े उतार दिए। बाबा उसके अंगों से खेलने लगा और उसे दुआ देने के नाम पर उसका मान भंग कर दिया। पाँच दिनों तक लगातार बाबा ने इस पूजा के बहाने मीना के जिस्मानी संबंध बनाए। छठवें दिन बाबा ने कहा, मीना बेटी, हमारी दुआ कबूल हो गई, पूजा भी पूरी हो गई, अब तुम जरूर माँ बनेगी, तुम घर जा सकती हो। बाबा की दुआ लेकर वह खुशी खुशी घर लौटी। नौ महीने बाद मीना माँ बन गई। उसे बाबा की दुआ लग गई थी। उसके माथे से बांझपन का धब्बा मिट चुका था। घर के सारे लोग बहुत खुश थे। रमेश को अब पूरा यकीन हो गया था कि उसमें भी बाप बनने की ताकत है। उसे अपनी मर्दानगी का घमंड था, लेकिन सच्चाई से अभी अनजान थे।